देखिए प्रश्न है, एक परीक्षा में प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक मिलते हैं तथा गलत उत्तर के लिए एक अंक काट लिया जाता है। एक विद्यार्थी ने कुल 125 प्रश्न का हल किया और उसे कुल 250 अंक प्राप्त हुआ, तो उसने कुल कितने सही उत्तर दिए? इस क्वेश्चन को बनाएंगे आप कैसे, उसी के बारे में बताते हैं। तो देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, सही उत्तर को आप एक्स मान लेंगे, सही उत्तर को एक्स मानेंगे और गलत उत्तर को आप वाई मानेंगे, गलत उत्तर को आप वाई मान लेंगे, ठीक है। अब इसको दो इक्वेशन से बनाएंगे। सबसे पहला क्या कह रहा है कि क्वेश्चन कितना दिया हुआ है, 125 प्रश्न दिया हुआ है, तो यानी कि सही और गलत मिला के जो है वो 125 प्रश्न हल हो रहा है, ठीक है। तो इक्वेशन ये वन ये हो गया। और फिर अब यहाँ कह रहा है कि प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक मिलते हैं, तो यानी चार अंक सही उत्तर के लिए तो एक्स लिया हुआ है तो चार अंक यानी फोर एक्स हो जाएगा। तथा कह रहा है गलत उत्तर के लिए एक अंक काट लिया जाता है, तो फोर एक्स गलत उत्तर के लिए एक अंक काट लिया जाता है, तो आप वन को वाई से माइनस गुना करेंगे तो माइनस वाई हो जाएगा। और अंक कितना मिल रहा है उसमें 250 अंक मिल रहा है, 250 अंक मिल रहा है। ये इक्वेशन दो हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे इक्वेशन वन और टू मान के, तो आप इसको आप ऐसे करेंगे और इसको ऐड करेंगे तो y और y कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा फाइव एक्स और ये हो जाएगा आपका फाइव सेवन और थ्री। अब फाइव से अगर इसको काटते हैं तो फाइव का हो जाता है आपका सेवेंटी फाइव, यानी कि x बराबर सेवेंटी फाइव, अर्थात आपका जो सही उत्तर होगा वो सेवेंटी फाइव है। और गलत उत्तर अगर आपको निकालना है तो 125 में से आप 75 माइनस करेंगे तो उस तरह से आप गलत उत्तर भी निकाल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को आप इस इक्वेशन के माध्यम से बनाएंगे, इक्वेशन बना के। आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आया हो। ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।